नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं पंकज सिंह गौर। आज फिर एक बार हाजिर हूं eye india के खास कार्यक्रम सीतापुर देख रहा है को लेकर। आज फिर बात होगी पांच उन नई तस्वीरों की जो व्यवस्था को आईना दिखाती हैं। तो शुरुआत करेंगे पानी की बर्बादी से। लगातार भूजल स्तर का ग्राफ गिर रहा है, बावजूद इसके न तो सरकार गंभीर है और न ही सरकारी मशीनरी। शायद यही वजह है कि पानी की एक एक बूंद को सहेजने के बजाय उसकी बर्बादी हो रही है। इसकी बानगी सदर तहसील परिसर में बने पानी की टंकी के समीप दिखाई दे रही है। यहाँ पर पिछले कई रोज से लीकेज पाइपलाइन से पानी का रिसाव हो रहा है। यह पानी रोजाना सैकड़ों लीटर बहकर न सिर्फ नाले में बह रहा है, बल्कि चोक नाले के उपनाने से प्रांगण में भी इकट्ठा हो रहा है। इससे वहां पर कीचड़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। अगर घटते भूजल पर अंकुश न पाया गया तो आने वाले समय में इसके परिणाम बेहद ही घातक होंगे। दूसरी तस्वीर में बात करेंगे ये कैसी स्वच्छता की। सफाई व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए शहर में गंदगी मुक्त करने का पालिका का दावा जमीनी धरातल पर खोखला साबित हो रहा है। हकीकत यह है कि शहर की जल निकासी के लिए बनाए गए छोटे और बड़े नाले काफी समय से चोक हैं। इनके चोक होने से नालों का गंदा पानी सड़कों पर बहता है। सफाई के अभाव में गंदगी से पटे नालों की जल निकासी अवरुद्ध है। यही नहीं, नालों में फैली गंदगी संक्रामक बीमारियां भी फैला रही हैं, जिस कारण वहां के इर्द गिर्द रहने वालों को तीखी सड़ांध झेलनी पड़ रही है। तीसरी तस्वीर में बात करेंगे खतरे के ट्रांसफार्मर की। शहर किनारे रखे बिजली के ट्रांसफार्मर खतरे को दावत दे रहे हैं। अंधेरे में कब कौन व्यक्ति, वाहन या जानवर इसका शिकार हो जाए, इसका कोई ठिकाना नहीं है। इसके बावजूद जिम्मेदार मौन हैं। हम बात कर रहे हैं शहर के आर्यनगर स्थित मंदिर के समीप रखे विद्युत ट्रांसफार्मर की।
यहाँ मोड़ पर जाली विहीन विद्युत ट्रांसफार्मर रखा है। नतीजतन इस रोड पर आवागमन करने वालों के सिर सदैव खतरे की घंटी बजती रहती है। सर्वाधिक दिक्कतें अंधेरे व रात में होती हैं, इस कारण इनमें टकराने का पूरा खतरा बना रहता है। बावजूद इसके इस ओर जिम्मेदारों का कोई ध्यान नहीं जाता है। ऐसे में हर वक्त यहाँ पर दुर्घटना का अंदेशा बना रहता है। चौथी तस्वीर में बात करेंगे बदरंग फव्वारे की। तीन बरस पहले जब अमृत योजना से शहर के सरोजनी वाटिका को संवारने की कवायद शुरू हुई थी, उस वक्त यहाँ के बाशिंदों के चेहरे खिल उठे थे, लेकिन अब इनके चेहरे से खुशी काफुर हो गई है। वजह चार बरस बाद यहाँ की सरोजनी वाटिका का सूरत संवर नहीं पाई है। आज भी इसकी सूरत बदरंग है। सरोजनी वाटिका में खूबसूरती बढ़ाने के लिए बना फव्वारा इस वक्त बदसूरती बिखेर रहा है। यहाँ के फाउंटेन में गंदगी का अंबार लगा है, पाइपलाइन क्षतिग्रस्त हो चुकी है, लाइटिंग भी बदहाल है। ऐसे में फव्वारा बेरौनक साबित हो रहा है। पांचवी तस्वीर में बात करेंगे पछुआ हवा से बिछी फसल की। खेतों में तैयार गेहूं की फसल के लिए पछुआ हवा विष साबित हो रही है। वजह पछुआ हवा चलने से अब किसानों को फसली लागत न निकाल पाने की चिंता सताने लगी है, क्योंकि पछुआ हवा चलने से गेहूं फसल की पैदावार भी आधी रह गई है। आपको बता दें कि जिन काश्तकारों ने देर से गेहूं की फसल बोई थी वो भी पक चुकी है। गेहूं की अच्छी पैदावार होने से किसानों के चेहरे लकालक दमकने लगे थे, मगर इधर कई रोज से पछुआ हवा चल रही है। ऐसे में जो किसान गेहूं की फसल में पानी लगा दे रहे हैं, तेज पछुआ हवा खड़ी फसल को खेतों में गिराकर बर्बाद कर दे रही है। जानकारों की माने तो अगर इसी तरह यह पछुआ हवा चलती रही तो अच्छी खासी फसल तबाह हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले सप्ताह पांच नई तस्वीरों के साथ जो व्यवस्था को आईना दिखाएंगी। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
स्टडी आईएएस लखनऊ में ही सिविल सेवा की तैयारी के लिए एक बेस्ट फैकल्टी के साथ एक मॉडर्न कैंपस उपलब्ध करा रहा है।
अब स्टूडेंट बारहवीं के बाद ही आईएएस और पीसीएस की तैयारी कर सकते हैं। इसमें बारहवीं के बाद आप ग्रेजुएशन करते हुए जो छात्र हैं वो आईएएस की परीक्षा के लिए तैयार किए जाते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आप हमारे स्पेशल बैच में आईएएस और पीसीएस की तैयारी कर सकते हैं। स्टडी आईएएस स्टूडेंट के रहने और खाने की व्यवस्था भी उपलब्ध कराता है, जिससे वो अपना पूरा समय सिर्फ पढ़ने के लिए यूज कर सके। अधिक जानकारी के लिए आप कॉल करें nine five one seven one seven one seven double three पर।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye india.